Tell me, babe, you wanna leave this town? I'm saying, lover, if you wanna go, I'm down.
Hello, नमस्ते, राम राम, राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं कि आप लोग जहाँ भी होंगे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, एकदम खूब बढ़िया से होंगे। और हाँ दोस्तों, ये साल का आज का पहला दिन है और आप सभी को नौ वर्ष की बहुत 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 सारी शुभकामनाएं। और इस वर्ष यही दुआ करते हैं कि इस साल आपके वो सारे सपने पूरे हों जो आपने देख रखे हैं। तो चलिए दोस्तों, आ, मैंने कल जो है वीडियो नहीं शूट किए थे क्योंकि कल मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी। बट हमारे एक वीडियो थे जो पिछले दो तीन दिन पहले हमने शूट करके रखे थे, बट उसे मैं अपलोड नहीं कर पाई। तो चलिए उस वीडियो को अपलोड करते हैं एडिट करके, क्योंकि मैं आज आप लोग को शुभकामनाएं देना चाह रही थी, इस वजह से आज की ये वीडियो भी मैं उसके साथ ऐड कर रही हूँ। और कल मैंने वीडियो नहीं बनाए थे, बट कल आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आए थे, मैंने आप लोग के कमेंट्स पढ़े, मुझे बहुत अच्छा लगा। आप लोगों ने इतनी ढेर सारी शुभकामनाएं दी हैं। तो चलिए अब उस वीडियो को भी एडिट करते हैं और उसके बाद आप लोग के कमेंट्स भी पढ़ते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और जहाँ भी रहिएगा खुश रहिएगा, मैं ईश्वर से यही दुआ करती हूँ। तो चलिए।
तो दोस्तों एकदम से सुबह का टाइम है और इस वक्त सात बजे हुए हैं और आज सुबह सुबह ही अन्नू जो है जलेबी खा रही है और अपने दोस्तों को भी बुला ली है। और बता दें कि ये जलेबी हमने नहीं बनाए हैं, हमारे घर के बगल में ही एक दुकान है, वहाँ पे सुबह सुबह जलेबी बनती है गर्मा गर्म। तो आज इनकी जिद थी जलेबी खाने की, तो अन्नू जलेबी ले आई है और साथ में इनको चाहिए चूड़ा मटर। तो मैं बना रही हूँ किचन में चूड़ा मटर और ये लोग जलेबी खा रहे हैं। तो मेरे कई मित्र पूछ रहे थे कि चूड़ा मटर कैसे बनता है और एक मित्र ने तो यहाँ तक पूछे थे कि चूड़ा क्या होता है और चूड़ा कैसे बनता है। तो बता दें दोस्तों कि जो चूड़ा होता है वो धान से ही बनता है और उसके मशीनें होती हैं, उसके बनाने के प्रोसेस अलग होते हैं। तो चलिए फटाफट से मैं आज बनाने वाली हूँ चूरा मटर।
तो यहाँ गैस पर हमने एक तरफ
चाय रख दिए हैं और एक तरफ बनाएंगे चूड़ा मटर। तो चाय तो हमारे यहाँ सभी लोग नहीं पीते हैं, मैं एक या दो कप चाय बनाती हूँ, उसमें अम्मा जी के लिए, और कभी-कभी मेरा मन करता है तो मैं भी पी लेती हूँ, क्योंकि मैं वैसे तो ग्रीन टी पीती हूँ, बट इतनी ज़्यादा ठंड है कि कभी-कभी मैं जो है चाय पी लेती हूँ। तो यहाँ देखिए चूड़ा मटर के लिए हमने कढ़ाई में तेल डाल दिए थे, उसमें डाल दिए थे जीरा। तो जब जीरा चटक गया है तो उसमें हम ये डाल दिए हैं प्याज। और बता दें कि खेतों में से हम लाए थे हरा धनिया, हरा लहसुन। तो हरा धनिया, हरा लहसुन और थोड़े से अदरक के टुकड़े वगैरह जो है डाल के मिर्च के साथ हम उसको पीस लिए हैं। तो उसी हरे मसाले से ही हम बनाएंगे। तो यहाँ पे हमने चूड़ा ले लिए हैं और देखिए यही है धनिया, अदरक, लहसुन और मिर्च। तो प्याज थोड़ा सा भून गया है तो इसमें हम डाल दे रहे हैं मटर। और मटर डाल के बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे, क्योंकि ज़्यादा भूनने से मटर जो है उसमें चटकने लगते हैं और मटर के दाने अलग-अलग हो जाते हैं, तो फिर ये चूड़ा मटर अच्छा नहीं लगता है। तो जब मटर साबुत रहते हैं तभी अच्छा लगता है। तो थोड़ा सा इसे हम भून ले रहे हैं और फिर उसके बाद ये जो हरे मसाले हैं इसको हम मिक्सी में पीस ले रहे हैं।
तो हमारा चूड़ा मटर में थोड़ा सा अच्छा कलर आए इसके लिए उसमें देखिए हमने थोड़े से हल्दी डाल दिए हैं और थोड़े से मसाले हमने बस डाले हैं। ये जो हम सब्जी में डालते हैं धनिया गरम मसाला, ऑप्शनल है, आप अगर चाहे तो डालें और चाहे तो ना डालें। और ये बाकी ये हरे हमने मसाले पीसे हुए इसमें डाल दे रहे हैं। थोड़ा सा पानी डाल के इसको डाल देंगे और थोड़ा सा ही बस इसे हम भूनेंगे ताकि ये मसाले जो है बस पक जाएं। तो बहुत ज़रा सा हमने इसमें पानी ऐड किए हैं। तो मसालों के साथ ही इसमें हम नमक भी भून लेंगे। और देखिए चूड़ा को हमने धो लिए हैं, तो इसमें चूड़ा डालने से पहले उसको एक बार हल्का सा धो लेते हैं। तो पानी को तुरंत डाल के और तुरंत पानी को निथार देना होता है चूड़े में, नहीं तो चूड़ा गल जाता है। तो इससे चूड़ा मटर अच्छे से नहीं बनते, यानी खिले खिले नहीं बनते हैं। देखिए चूड़ा को पोहा भी बोलते हैं, तो हमारे बहुत सारे मित्र हैं जो इसको पोहा बोलते हैं और चूड़ा उनको समझ में नहीं आता है। तो जान लें कि चूड़ा और पोहा दोनों एक ही है। तो इसको हम बढ़िया से देखिए डाल दिए हैं और इसको खूब अच्छे से भून लेते हैं। तो चलिए दोस्तों देखिए खूब अच्छे से हम इसे भून लिए हैं। और बता दें जो चूड़ा मटर बनाते हैं इसके अच्छे से तैयार होने की एक खासियत होती है कि जब ये अच्छे से पक जाता है तो कढ़ाई अपने आप छोड़ने लगता है और एकदम से खिले खिले होते हैं। तो ये देखिए मैं अब सारे बच्चों के लिए चूड़ा मटर निकाल रही हूँ। तो फाइनली हमारा चूड़ा मटर यानी पोहा मटर बनके तैयार है और सभी के लिए मैं ये सुबह का नाश्ता निकाल दे रहे हैं। उसके बाद फिर खाना वगैरह सब हम बनाएंगे।
Tell me, babe, you wanna leave this town? I'm saying, lover, if you wanna go, I'm down. 'Cause darling, we were made for bigger things.
तो चलिए दोस्तों हम बैठ गए हैं अपने सरसों के खेत के किनारे। बड़ा सुकून मिलता है, बहुत अच्छा लगता है मुझे अपने खेतों में इस तरह से, और यहीं से बैठ के मुझे कमेंट्स पढ़ने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए आपके कमेंट्स पढ़ना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कमेंट्स पढ़ते हैं rose apple forever, happy new year to you and your family from Suriname. तो thank you so much rose for apple ji, और आपको भी नौ वर्ष की बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं। अगला कमेंट्स हमें लिखी है Kusum Sharma ji, happy new year. तो happy new year Kusum Sharma ji. Vijani
Vijani Narayan, happy new year, God bless you all, good to see family like your. Thank you so much Vijani ji, और आपको भी नौ वर्ष की बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं। आशा डोरगा जी, राम राम Abha ji, happy new year to you and your lovely family. Thank you so much Asha Dorga ji, और आपको भी हैप्पी न्यू ईयर। और Himanshu Sen ji, happy new year, happy new year Himanshu ji. आगे लिखी हैं सरोजनी साहू, हैप्पी न्यू ईयर, तो happy new year Sarojini Sahu ji. Mehar Mubin, वाह आंटी मज़ा आ गया ब्लॉग देख के, बहुत वेट होता है आपके ब्लॉग का, लव फ्रॉम पाकिस्तान। तो thank you so much Mehar Mubin ji, और आपको भी नौ वर्ष की बहुत सारी शुभकामनाएं। और अगला कमेंट हमें लिखी है कुसुमा चंद जी, राम राम Abha ji, I feel very sorry your working very hard, God bless you. Thank you so much Kusuma Chand ji, और नौ वर्ष की आपको भी बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं। हमारा काम है हार्ड वर्किंग, और बता दें कि किसी से कभी कभी भगवान बहुत हार्ड वर्क मांगते हैं सफलता के लिए, तो मैं तो इसे नॉर्मल लेके अपना काम करती हूँ। अगला कमेंट हमें लिखी है अर्चना दांडेकर जी, राम राम आभा जी, आपको और आपके पूरे परिवार को नौ वर्ष की शुभकामनाएं। तो आपका परिवार प्यारा है। Thank you so much Archana Dandekar ji, आपको भी नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। अगला कमेंट हमें लिखी है Shraddha Tripathi ji, happy new year to your all family, अपना ध्यान रखिए। Thank you so much Shraddha Tripathi ji, और आपको भी नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। और अगला लिखे हैं, अगला कमेंट हमें लिखी हैं शशि वर्मा जी, शशि वर्मा लखनऊ से, भाभी नमस्ते, बहुत अच्छा लगा पूरा परिवार एक साथ खुश देखकर, भगवान आप सभी ऐसे ही खुश रहें। Thank you so much Shashi Verma ji, और आपको भी नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। अगला कमेंट हमें लिखे हैं Akhil Kanwal, happy new year, तो thank you so much Akhil ji, और आपको भी happy new year. Yogesh Singh ji, happy new year, तो thank you so much Yogesh भाई, और आपको भी नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। Ragini Dev Kasera ji, happy new year. Ankit Gaur ji, happy new year. Shalini Basin ji, take care, happy new year, तो हैप्पी न्यू ईयर शालिनी जी। और Vikasni Chand, happy new year. Fun you, happy new year भाई। साक्षी विश्वकर्मा, मैं इंदौर से साक्षी विश्वकर्मा हूँ, आप और आपके पूरे परिवार को हैप्पी न्यू ईयर। तो thank you so much Sakshi Vishwakarma ji, और आपको भी नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। कंचन सोने जी, गुड आफ्टरनून भाभी जी, आज भैया को साथ में पूरी फैमिली देखकर बहुत अच्छा लगा, happy new year. Thank you so much Kanchan Soni ji, और आपको भी नौ वर्ष की बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं। Marjina Khatoon, happy new year Marjina ji. Suman Lata Tomar, नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। अंजना मिश्रा जी, आपको भी नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। रजिता विनोद जी, आपको भी नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। सुहागन मेहदी यार, सोट का हलवा बनाकर खा लीजिए आभा जी, दर्द कम हो जाएगा। Thank you so much Suhagan Mehndi art जी, मैं ये सारे ट्रीटमेंट अपनाती हूँ। पता नहीं क्या जो है <laughs> भगवान से हमारी दुश्मनी है, वो हमारी परीक्षा लेता रहता है और हम उनको परीक्षा में पास होकर दिखाते रहते हैं, क्या करें, यही हमारी थोड़ी समस्याएं हैं। स्वाति गुप्ता जी, सही बात है आभा जी, हमारा वो वक्त नहीं रहा जब हम अपने हाथों से ग्रीटिंग कार्ड बनाकर अपने फ्रेंड्स को देते थे। बिल्कुल सही कहा स्वाति गुप्ता जी। आ, वो ग्रीटिंग कार्ड्स का एक ज़माना होता है, जैसे हर चीज़ की एक ज़माने होते हैं। उस वक्त ग्रीटिंग कार्ड का ज़माना था, उसके बाद व्हाट्सअप आया, अब तो लग रहा है कि व्हाट्सअप से भी लोगों का मन उब गया है। तो चीज़ें चलती रहती हैं <laughs> लेकिन जो चीज़ें बीतती है वो बहुत ज़्यादा याद आती हैं, मज़ा आता है। आज भी मेरे पास बहुत सारे ग्रीटिंग कार्ड्स हैं जिन्हें मैं संभाल के रखती हूँ। मेरी एक आदत है, मैं लोगों की फीलिंग को संभाल के रखती हूँ। मुझे कोई चीज़ फेंकने में बड़ा तकलीफ़ होता है, तो सब मेरे पास ऐसे ही रखे रहे हैं, रखे रह जाते हैं। Rupa real vlog, happy new year, thank you so much. अगला कमेंट्स हमें लिखे हैं अनिरुद्ध मंडलोई, तो हैप्पी न्यू ईयर। आगे लिखे हैं शिबू दत्त रचना, छोटा परिवार सुखी परिवार, आपकी ज़बरदस्त फ़ैन बन गई मैं तो, लव फ्रॉम मॉरिशस। तो thank you so much Shibu Dutt Rachna ji, और आपको भी नौ वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आगे लिखे हैं Daljeet Kaur ji, happy new year भाई। ललिता सोनी जी, हस्बैंड का support very nice, thank you so much, बहुत सपोर्ट करते हैं। और Mithu Golu ji, thank you so much, happy new year. Akhilesh Bhardwaj ji, good afternoon aunty, happy new year, आपके परिवार को ढेर सारी शुभकामनाएं। Thank you so much Akhilesh भाई जी, और आपको भी नौ वर्ष की बहुत सारी शुभकामनाएं। Ranju Vishwakarma ji, thank you so much, happy new year. और विजय रानी जी, बहुत खुशी हुई आभा जी भैया जी को देखकर, वो आपकी हेल्प करते हैं, तो थैंक यू सो मच. कहते पति पत्नी दो पहिए गाड़ी होते हैं, तो बिल्कुल होते हैं, हम दोनों लोग मिलकर ही अपना पूरा परिवार <laughs> संभालते हैं। बस ये होता है कि हर बार जो है वीडियो शूट नहीं हम करते हैं। Jyoti Seth ji, Radhe Radhe, thank you so much, happy new year Jyoti ji. Devaki Kumari ji, नमस्ते दी एंड हैप्पी न्यू ईयर सभी को, तो thank you so much Devaki Kumari ji, और आपको भी नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। अगला कमेंट्स लिखी हैं सुंदरी जी, आभा जी आपको और आपके परिवार को मेरी तरफ से नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। तो सुंदरी जी आपको भी नौ वर्ष की बहुत सारी शुभकामनाएं, ईश्वर करे आप सबके वो सारे सपने पूरे हो जो आपने कल्पनाएं कर रखी हैं। Manoj Patel ji, advance happy new year, तो happy new year Manoj Patel ji. Archana cartoon comedy, happy new year. Aarti Jha ji, video बहुत अच्छा है, प्योर, इस वीडियो में आपकी आवाज़ बहुत ही धीमी आ रही है। Thank you so much Aarti Jha ji. इसीलिए मैं बाद में वॉइस ओवर नहीं करती हूँ, और सामने इस तरह से फेस टू फेस बोलने से वीडियोस काफ़ी लंबे हो जाते हैं। थैंक यू सो मच, और आपको भी नौ वर्ष की थैंक बहुत बहुत सारी शुभकामनाएँ। अगला कमेंट हमें लिखी है किरण मिश्रा जी, सब काम भी कर रही और कह रही कोई काम नहीं किया, फैमिली के हेल्प ले थोड़ा खुद को आराम दे। Thank you so much Kiran Mishra ji. क्या करें, सोचते हैं जब सब लोग जाते हैं काम करने तो सबको देख के मुझे बहुत मया आता है, दया आता है, फिर मुझसे खुद नहीं रहा जाता है और मैं बिस्तर पे पड़ने वाली नहीं हूँ, मुझे बिस्तर पे बहुत ख़राब लगता है, तो मुझे इनके साथ ही बोलते बतियाते काम करते करते कब समय बीत जाता है, अच्छा लगता है, पता ही नहीं चलता।
तो अगला कमेंट्स हमें लिखे हैं दमन कुलशेर था, आभा जी आपके हस्बैंड तो साथ बहुत देते हैं। जी हाँ बिल्कुल, thank you so much. और नौ वर्ष के आपको भी हार्दिक शुभकामनाएं। Ghanshyam Yadav ji thank you so much और happy new year. Manoj Kanpuria ji happy new year. Preeti Kumar happy new year Abha ji. Kanchan की तरफ से मेरा बेटा अनुपम प्रीतम की तरफ से भी आपको बती और अनु, लकी और अनु को भी हैप्पी न्यू ईयर। तो thank you so much Pritam Kumar और कंचन जी, आपको भी नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। Richa Shukla ji thank you so much, नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। हीना खान जी, आंटी जी आप अपना पूरा ख्याल रखिए, thank you so much Heena ji, और आपको भी हैप्पी न्यू ईयर। मानी प्रभा आभा जी नमस्ते, नमस्ते जी, और आपको भी नौ वर्ष की शुभकामनाएं। रानी सागर जी, आभा जी आपको और आपके परिवार को मेरे परिवार की ओर से नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। Thank you so much Rani Sagar ji, और आपको भी हमारी तरफ से नौ वर्ष की बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं। वंश अग्रवाल जी हेलो आभा जी, बहुत अच्छा लग बहुत अच्छी लगती है आपकी वीडियो, बहुत अच्छी लगती है सब्जी पूरी। Thank you so much Vansh Agarwal ji, Vansh Agarwal ji, और आपको भी नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। Priyanka Thakur ji thank you so much, नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। सत्या नाइस लुक श्याम जी, पूरी फैमिली को देखकर बहुत अच्छा लगा, thank you so much Satya nice look Shyam ji, और आपको भी नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। सोनल नागपाल जी, किस लोक की हो तुम हमें जरूर बताना, पक्का हमारे लोग की तो नहीं हो। लिख लिख कर पेन की स्याही खत्म हो गई है, फ़ोन की बैटरी ख़त्म हो गई है, पर अभी बहुत सी बातें करनी है तुम्हें खेत खलियानों की महारानी। Thank you so much इतना प्यार और इतना सम्मान देने के लिए। अभी तो ज़िंदगी की बहुत सारी किताबें पलटनी बाकी है, जुड़े रहिए हमसे, आपको पक्का मोटिवेट करके ही हम छोड़ेंगे, लाइफ में कभी भी डीमोटिवेट नहीं होने देंगे। Thank you so much. और आपको भी सोनल मैम नौ वर्ष की बहुत सारी शुभकामनाएँ मेरे पूरे परिवार की तरफ से। और सुहेल सुहेल राम राम आभा जी, आपका सेहत का ध्यान रखिए। बिल्कुल सुहेल जी, और आपको भी नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। सपना वाल्मीकि जी, आभा जी आपका वीडियो बहुत अच्छा है, लकी आपका कार्ड मेरी बेटी को बहुत अच्छा लगा। Thank you so much Sapna Valmiki ji, और आपको नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। और अगला कमेंट्स हमें लिखे हैं Durgansh Dikshit, nice blog aunty ji, thank you so much Durgansh ji, और नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। अगला कमेंट हमें लिखी हैं संजू लता मोहंती जी, आभा जी बिना बिंदी के आप बिल्कुल अच्छी नहीं लगती हैं और बीमार होना आपके पर्सनालिटी को सूट नहीं करता। आज आपके पूरा फैमिली को साथ में बहुत अच्छा लगा। Thank you so much Sanjulata Mohan ji Mohanty ji, और आपने बिल्कुल सही कहा कि बीमार होना मेरे पर्सनालिटी को सूट नहीं करता, ये मेरी बचपन से आदत है। तो thank you so much, और आपको भी नौ वर्ष की बहुत सारी शुभकामनाएं। यस मोहन ब्लॉग नमस्ते जी, और आपको भी happy new year. Geeta Yadav ji happy new year. अगला कमेंट्स हमें लिखे हैं Akshay Shukla ji, thank you so much, और आपको भी नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। बिल्किस शेख जी, आभा जी आपकी तबीयत संभालिए, आराम कीजिए हमको, thank you so much. Angela Hanuman ji, Abha ji हमारे भैया जी आपसे भी अच्छा खाना बनाएं और पूरी तो बहुत अच्छी बनाई है, देखकर मुंह में पानी आ गया। Thank you so much Angela Hanuman ji, और आपको भी नौ वर्ष की बहुत बहुत सारी शुभकामनाएँ।
अगला कमेंट्स हमें लिखे हैं राधे कृष्णा जी, अनु के पापा पूड़ी बहुत अच्छा तलते हैं। Thank you so much Radhe Krishna ji और आपको भी happy new year. Sunil Kumar ji, uncle ji बहुत खस्ता पूड़ी बनाए हैं, तो thank you so much Sunil Kumar ji और नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। सुधा चौबे जी, आभा डार्लिंग अपनी तबीयत का ख्याल रखना बेटा, thank you so much Sudha Chaubey ji और नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं आपको। सुमन लता तोमर जी, आभा जी नमस्ते, अपना ध्यान रखिए। Thank you so much Suman Lata Tomar ji और आप भी अपना ध्यान रखिए और नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं आपको। अगला कमेंट्स हमें लिखी हैं प्रीति मेहरा, बच्चों को भी दादी जी के साथ बैठने का खाना खाने चाहिए, कभी-कभी अच्छा लगेगा। सब लोग साथ में ही खाते हैं, दरअसल वो होता है ना पूरी आगे पीछे तलने वाली बात होती है, बाकी तो सब साथ में ही खाते हैं। ऋचा शुक्ला जी, यमी पूरी सब्जी, thank you so much Richa ji, happy new year. अगला कमेंट हमें लिखी है गीता सांजी, आभा जी राधे राधे, आप कब लोग बहुत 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 अच्छे होते हैं। Thank you so much Geeta Sanji और नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। विमला गौतम जी, ठंडी बहुत हो रही है, आप अपना ध्यान रखिए। Thank you so much Vimla Gautam ji और आपको भी नौ वर्ष की बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं। Pratibha Pragati ji, thank you so much, happy new year. आगे लिखी हैं Shikha Saroj ji, thank you so much, happy new year. Shikha Mishra ji, dear आप लहसुन के तेल या ओमनी जेल क्रीम लगाओ हाथ पर और फुल हैंड ग्लव्स आते हैं वो पहनकर लेटिए। Thank you so much Shikha Mishra ji और नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। और आप सब लोगों ने जो अपने इतने अच्छे अच्छे से हमें तरीके बताए हैं उसके लिए दिल से धन्यवाद। सीमा सिंह जी, नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। Boys, thank you so much, नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। अगला comments Anita Mishra ji, thank you so much, happy new year. Geeta Tandon ji, happy new year. Amit Singh, thank you so much, happy new year. Tanishka Gupta ji, happy new year. Priya Chauhan ji, happy new year. Manjula Chauhan, नए साल की शुभकामनाएं, थैंक यू सो मच, आपको भी नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। बीना सिंह जी, नौ वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। और अगला कमेंट्स ये उर्दू में लिखा गया है अशरीफ हबीब जी का, मुझे नहीं पता इसमें क्या लिखा गया है जो है, बट आपने जो भी लिखा होगा अच्छा ही लिखा होगा, तो thank you so much. Smita Singh ji, thank you so much. Radha Jaiswal, thank you so much. और Anabia Siddiqui, thank you so much. Ranju Vishwakarma, thank you so much. चं Chanchala Kumari ji, thank you so much. और अगला comments Indrapal Singh ji, thank you so much. Kusum Mishra ji नमस्ते, अपना इलाज लखनऊ मेडिकल कॉलेज करो, यकीन करो आप बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगे। Thank you so much Kusum Kusum Mishra ji. और आप सभी मित्रों को नौ वर्ष की बहुत सारी शुभकामनाएं। Rimi Tiwari ji, games and logic, और आगे राजेंद्र सोनकर जी और मंगला सिंह जी, आशिका थुलकर जी और असिका थुलका जी, आभा जी आपके पति आपका साथ देते हैं, बहुत अच्छा है हमें। और लकी अनु शुभम पापा के हाथ का खाना खाने में मज़ा आया आपको, thank you so much. So मित्रों देखिए आप सभी मित्रों के हमने कमेंट्स पढ़े हैं, बट एक दो अगर कमेंट्स छूट भी गए हैं तो उसके लिए हम सो सॉरी। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे बंद करते हैं और आज का जो है बाकी के ब्लॉग जो है शूट करते हैं। तो आज का जो ब्लॉग हम शूट करेंगे वो कल आएगा। तो एक बार फिर से आप सभी मित्रों को कमेंट्स करने के लिए दिल से धन्यवाद और नौ वर्ष की बहुत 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 सारी शुभकामनाएँ। आशा करते हैं कि ये नया साल आप लोग के जीवन में एक नई खुशी, एक नई उम्मीद लेकर आए। चलिए रखते हैं, ओके बाय, मिलते हैं आपसे कल। टेक केयर, अपना ख्याल रखिए।